हेलो बच्चों, न्यू लाइट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, मैं विक्रम चक्रवर्ती आज आपके समक्ष लेकर के हाजिर हुआ हूं 10 का दम का सिनेमा। प्यारे बच्चों, आज हम लोग का पेपर है all India unit wise bio topic test series का 12वां टेस्ट, जो कि 29 मार्च 2023 को हमारे इंस्टीट्यूट की तरफ से ऑनलाइन ऑफलाइन वो दोनों कंडक्ट हुआ। पेपर काफ़ी बढ़िया था, आप सभी ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, इसके लिए आप सभी को विशेष धन्यवाद। और सबसे पहले पेपर को बनाने वाले हमारे सीनियर साथी बहुमुखी प्रतिभा के धनी अनिल वर्मा सर को विशेष धन्यवाद देना चाहूँगा, जिन्होंने पेपर पर काफ़ी मेहनत की है। उनकी मेहनत, उनकी कोशिशों का ही परिणाम है कि आज बहुत कुछ मैं आपको सिखाऊंगा। और उसके बाद हमारे सीनियर साथी जिन लोगों ने इनका पेपर डिस्कस किया है, बहुत कुछ सिखाया उन लोगों ने अपने सेशन में, तो thank you for आप सभी ने बढ़ चढ़ के इस तरह उसके धन्यवाद। और सबसे पहले पढ़ने का अधिकार सभी को, डॉक्टर बनने का हमारे डॉक्टर सर का लोगो ये आप देख सकते हैं, और ये रहा 10 का दम का सेशन आप देख सकते हैं। और ये वो डॉक्टर हैं जो हो सकता है आप में जो वीडियो देख रहे हैं neet एस्पायरेंट्स, आप ही में से कोई यहाँ बैठा होगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पर biology, ये वो दिमाग है जिसके दिमाग में आप बहुत सारी बातें चलती रहती है कि ये करना है वो करना है, ये वो चीज़ है। और इसके बाद ये रहा आपका सामने पहला सवाल, which one of following is the incorrect match. देखिए आज से एक बात अच्छी तरीके से समझ लीजिए, मैचिंग में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों तरीके से मैच होता है। मैं क्या बता रहा हूँ, मैचिंग में कभी कभी ऐसा हुआ कि आपको लगेगा कुछ मैच कर रहा है, कुछ नहीं मैच कर रहा है, तो इस सवाल में यही समस्या थी। और इसीलिए देखिए काफी बच्चों गलत हुआ। क्यों? आपको इतना पता कि हिस्टोन जो है वो एक बेसिक प्रोटीन है, ये तो सही है। न्यूक्लियोइड प्रोकैरियोट में होता है, जैसे मान लीजिए एक प्रोकैरियोटिक सेल है तो न्यूक्लियोइड वो रीजन होता था जहां पर कुछ पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन, कैसी चार्ज, पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन होती थी और वहां पर डीएनए रहता था। तो न्यूक्लियोइड एक रीजन है प्रोकैरियोटिक सेल के साइटोप्लाज्म में जहां पर कुछ पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन के साथ डीएनए रहता था। तो ये तो ठीक है। आपको पता है टिपिकल मैमेलियन सेल में 2.2 मीटर डीएनए होता है और ई कोलाई में 1.36 मिलीमीटर होता है। इतनी बात तो ये तीनों सही है। लेकिन सर हिस्टोन ऑक्टामर तो आप जानते ही हैं, आपको मालूम है कि ये जो हिस्टोन ऑक्टामर आप जानते हो ना, हिस्टोन ऑक्टामर, इसमें क्या होता है सर, H2A, H2B, H3 और H4, इनके दो सेट होते हैं और ऐसे चार चार के गोले के ऊपर एक दूसरा गोला लगा होता है, ठीक। तो ये कुछ स्ट्रक्चर ऐसे बना। अब ध्यान से देखिए, अब इसी के ऊपर जब ऐसे डीएनए रैप करता है, ऐसे आपकी बुक में डायग्राम बना हुआ है, तो ये डीएनए जब रैप कर गया तो एक बना न्यूक्लियोसोम। क्या बना? न्यूक्लियोसोम। इसका मतलब न्यूक्लियोसोम जो होता है वो हिस्टोन ऑक्टामर और 200 बेस पेयर होते हैं, जितना डीएनए इस गोले के ऊपर रैप्ड करता है, आपकी बुक में डेटा दिया हुआ है, ठीक। तो इसका मतलब हिस्टोन ऑक्टामर से 200 बेस पेयर थोड़ा बहुत मैच कर रहा है, 50-50। लेकिन हिस्टोन ऑक्टामर के बारे में ये नहीं बताया गया है कि 200 पेयर मैच कर रहा है तो किसके रेफरेंस में है। अगर न्यूक्लियोसोम लिखा होता तो पूरा पूरा मैच करता, तो ये 50-50 मैच कर रहा है। आप हिस्टोन ऑक्टामर लिख रहे हो, ये तीनों पूरी तरह से सही हैं, ये 50 सही है 50, इसलिए इसको हम गलत मानते हुए अपना आंसर पहला लगाएंगे।
बात को समझिए, आप तो कह ही सकते हो सर हिस्टोन ऑक्टामर पे 200 बेस पेयर के डीएनए जब रैप करता है तो न्यूक्लियोसोम बनता है, तो ये मैचिंग 50-50 है, क्योंकि मैचिंग में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों तरीके से मैच करता है। आप इसे गलत कह भी सकते हो नहीं भी। लेकिन सर जी एक आंसर तो हमें चूज करना पड़ेगा, तो हम पहला ही, क्योंकि ये तीनों पूरी तरह से सही हैं, मैं क्या बताऊं, ये तीनों पूरी तरह सही हैं, इसलिए हम पहला ही ऑप्शन टिक करेंगे। तो बहुत से बच्चों गलत इसलिए हुआ कि H2A ये 4 है, ये हिस्टोन ऑक्टामर है, उस पर 200 बेस पेयर रैप करता है तो न्यूक्लियोसोम बनता है। तो आप बेस पेयर और हिस्टोन ऑक्टामर की बात जो है वो न्यूक्लियोसोम के लिए सही है, ठीक। तो इसलिए इसका आंसर पहला जाएगा, क्योंकि ये 50-50 मैच कर रहा है, इनडायरेक्ट तरीके से मैच कर रहा है। अब देखिए the enzyme, अब लिखा था enzyme extend the primer using the, आपको मालूम था कि पीसीआर में कितने स्टेप थे, पहला था डीनेचुरेशन, दूसरा था आपका अनीलिंग और तीसरा था एक्सटेंशन। तो इस एक्सटेंशन के स्टेप में एक थर्मोस्टेबल डीएनए पॉलीमरेज, जिसे आप टैग पॉलीमरेज के नाम से जानते हैं, और ये आपके डीएनए के टुकड़े को एक्सटेंड करता था, पॉलीमराइज करता था। तो डीएनए लाइगेज का ये काम नहीं है, डीएनए लाइगेज का काम है एक न्यूक्लियोटाइड से दूसरे को जोड़ने का काम करता है, तो यहाँ पे ये नहीं था, गड़बड़ है। और if the process of replication of DNA repeat many time the segment of DNA can be amplified, ये तो आपकी बुक में लिखा कि 30 साइकिल में 1 बिलियन कॉपी बन जाती है, डायरेक्ट लाइन है। तो यहाँ पर इस एम्प्लीफिकेशन के लिए टैग पॉलीमरेज और एक एक न्यूक्लियोटाइड को जोड़ने के लिए आपका क्या चाहिए, डीएनए लाइगेज। तो एम्प्लीफिकेशन और एक्सटेंशन स्टेप में टैग पॉलीमरेज इस्तेमाल किया। तो यहाँ पर टैग जो है वो थर्मस एक्वेटिकस नाम का एक बैक्टीरिया जिससे निकाला गया था, थर्मोस्टेबल था। क्यों? क्योंकि नॉर्मल डीएनए पॉलीमरेज से अगर काम चल जाता तो हम उससे काम चला सकते थे, लेकिन ये प्रोसेस एक्सटेंशन का थोड़ा हाई टेम्परेचर पे होता है, इसलिए यहाँ पर टैग पॉलीमरेज का इस्तेमाल किया गया पीसीआर में। तो ये गलत है और ये सही है, तो पहला गलत दूसरा सही, थर्ड आंसर। ठीक, तो पहला आपका गलत है और दूसरा सही है, थर्ड आंसर। अब देखिए यूटीआर, आपको मालूम था कि जब एमआरएनए का सीक्वेंस, let us suppose ये आपका एमआरएनए का एक सीक्वेंस है, ठीक। अब ये जाता है पॉलीपेप्टाइड बनाने के लिए, पॉलीपेप्टाइड बनाने में इन्वॉल्व होता है। इसके कोडॉन्स, इस पर आपके कोडॉन्स लगे होते हैं इसे, ये आपको पता है, मतलब let us suppose codon, और इसी प्रोसेस का नाम था ट्रांसलेशन, ठीक है, इसी प्रोसेस का नाम था ट्रांसलेशन, और इस पर आपका टीआरएनए का एंटीकोडॉन आके इससे कॉम्प्लीमेंट करके बनाता था। अब देखिए होता क्या है कि कुछ ऐसे रीजन होते हैं, जैसे ये मान लीजिए 5 डैश है जहां से ट्रांस स्टार्ट होगा और ये 3 डैश है जहां पे खत्म होगा, तो ये जो रीजन है सर जी इसी को आप बोलते थे यूटीआर, अनट्रांसलेटेड रीजन, और ये भी रीजन यूटीआर है, ठीक, अब ये यूटीआर है, ये यूटीआर है, और केवल इतना ही पोर्शन आपका पॉलीपेप्टाइड बनाता था। ऐसा क्यों है? क्योंकि बॉडी को जिस प्रोटीन की, जिस एमिनो एसिड की या जितने की चेन की एमिनो एसिड की रिक्वायर्ड होती है, बॉडी उतना ही बनाती है। क्यों? क्योंकि रेप्लिकेशन, ट्रांसलेशन, ट्रांसक्रिप्शन ये एनर्जी एक्सपेंसिव प्रोसेस है। बेकार में अगर चीज़ें ट्रांसलेट होंगी तो बॉडी की एनर्जी और कंज्यूम होगी। इसलिए आपकी बुक में एक लाइन लिखेगी यूटीआर जो होता है इफिशियंट ट्रांसलेशन प्रोसेस की रिक्वायर्ड है। क्यों? जितना शरीर की नीड हो, क्योंकि डीएनए की लंबाई तो 2.2 मीटर है, हमें केवल उस छोटे से सेगमेंट ऑफ जीन का उपयोग करके अपनी प्रोटीन को बनाना था। इसलिए मान लीजिए हमारी रिक्वायरमेंट केवल इतने ही कोडॉन की है, ये दोनों व्यर्थ हैं, तो इसका नहीं होगा, इसका नहीं होगा। अब ध्यान से देखिए ये यूटीआर है क्या? ये यूटीआर तो एमआरएनए का ही सीक्वेंस है, और क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि ये एक प्रकार का आरएनए सीक्वेंस? क्योंकि क्वेश्चन में एमआरएनए ऑप्शन नहीं है तो 4 में एक ऑप्शन तो आप सेलेक्ट करोगे ही ना, इसलिए इसका आंसर आरएनए सीक्वेंस जाएगा, that is fourth answer. अब देखिए ये सवाल बच्चों का गलत इसलिए हो गया क्योंकि बुक में जो लाइन लिखी है इनके लिए लिखी है कि सर ब्लॉक गैमीट ट्रांसपोर्ट, और आप लोग लाइन बाय लाइन चलते हो। अब ध्यान से देखो, let us suppose ये आपका यूट्रस मैं बना रहा हूं, आपकी बुक में कुछ ऐसा ही डायग्राम बना है, और यहाँ पर ये ओवरी, ठीक है, और ये आपका कहीं एम्पुलरी रीजन, ध्यान से देखिए एम्पुलरी, ठीक है, ये क्वेश्चन मेरा ही था पहले तो उसको मैंने अपडेट किया बड़ी मुश्किल से। ये एम्पुलरी रीजन आपको मालूम है कि जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स जिसे आप फिजिकल रिलेशन बोल सकते हैं, कॉपुलेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये रीजन मान लीजिए आपका सर्विक्स है, ठीक, इसे आप वेजाइना मान लीजिए, ठीक ठीक। अब जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है let us suppose, तो यहाँ से आपका स्पर्म ऐसे आता है, मान लीजिए ढेर सारे स्पर्म ऐसे चल रहे हैं, सेक्सुअल इंटरकोर्स मेल से आपका पेनिस रिलीज हुआ इसमें। अब आपको पता है कि फीमेल में जो बैरियर होता है, बैरियर जो आपकी बुक में डायफ्राम, वॉल्ट और सर्वाइकल कैप लिखा हुआ है, या यहाँ तक कि आपका फीमेल कॉन्डोम में लिखा हुआ है, वो सर्विक्स में पहना जाता है तो वेजाइना में। तो मान लीजिए यहाँ पर आपने उस बैरियर का इस्तेमाल किया, इस स्पर्म को चल के यहाँ तक जाना था, काहे के लिए? फर्टिलाइजेशन के लिए, क्योंकि आपकी बुक में लिखा है कि ओवम और sperm simultaneously reach to the region then fertilization successfully completed. इसीलिए आपकी बुक में लिखा है कि हर फिजिकल रिलेशन या सेक्सुअल इंटरकोर्स प्रेगनेंसी को सस्टेन नहीं करता। क्यों? हो सकता हो स्पर्म प्रॉपरली चल के वहां तक ना पहुंच पाए, हो सकता हो स्पर्म का मूवमेंट ब्लॉक हो जाए, ठीक है। तो इसलिए हर कॉपुलेशन प्रेगनेंसी को सस्टेन नहीं कराता है। तो इसको यहां तक चल के यहां जाना था, ठीक, तो आपने इसको यहीं रोक लिया। तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि ब्लॉक the gamete transport का टर्म लग सकता है? बिल्कुल लग सकता है सर जी। तो आपने क्या किया, इस गैमीट के ट्रांसपोर्ट को ब्लॉक किया। क्यों? इसे जाना था यहाँ पर, क्यों? ये फीमेल में जो बैरियर होता है, female condom, cervical cap, warts और डायफ्राम, वो सर्विक्स और वेजाइना में इस्तेमाल किए, तो इसको जाना यहाँ था, तो आपने इसको एसेसरी डक्ट में इसके मूवमेंट को ब्लॉक किया है, तो इसलिए स्टरलाइजेशन भी होगा, बैरियर भी होगा, आंसर 4 जाएगा। फिर आपकी बुक में देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि which of the following is the characteristic of biological community. आपको मालूम है नेटलिटी, सेक्स रेशियो, ये आपकी बुक में लिखा कि पॉपुलेशन के हैं, इसके बारे में लिखा, लेकिन इसके बारे में नहीं लिखा कि ये किसका कैरेक्टर है किसका नहीं। अब स्ट्रेटिफिकेशन के बारे में आपकी बुक में लिखा है कि vertical distribution of different species according to top to bottom जाने पर अलग। आप किसी जंगल में या किसी घने जंगल में जब जाते हैं तो आप देखते हैं बहुत ऊंचे पेड़ होते हैं, फिर कुछ पेड़ नीचे छोटे होते हैं, कुछ और छोटे हैं, कुछ रेंगने वाले, कुछ क्रीपिंग वाले होते हैं, कुछ घास फूस होते हैं। तो ये जो वर्टिकली आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो अलग अलग स्पीसीज के पेड़ों को, यही स्ट्रेटिफिकेशन है। और आपको मालूम है कि पॉपुलेशन केवल एक स्पीसीज की जनसंख्या, एक स्पीसीज का नंबर डिनोट करती है भाई। पॉपुलेशन क्या कहती है कि एक दिए गए हैबिटेट में दिए गए पार्टिकुलर टाइम पर एक स्पीसीज की जितने नंबर ऑफ इंडिविजुअल होते हैं वो होती है पॉपुलेशन। जैसे इंडिया की पॉपुलेशन 135-36 करोड़ ह्यूमन की है ना कुत्ते। अब इस 135 करोड़ में कुत्ते, गाय, भैंस और आम का पेड़ नहीं आता, मैंगो की पॉपुलेशन, ठीक है, लीची की पॉपुलेशन। तो पॉपुलेशन केवल एक स्पीसीज को डिनोट करती है। तो इसका मतलब जब मोर देन वन स्पीसीज आपके पिक्चर में आ गया, मोर देन वन स्पीसीज, तो वो पॉपुलेशन रह ही नहीं जाएगा, वो कम्युनिटी का पार्ट होगा। और कम्युनिटी का मतलब होता है कि more than one population are interact to each other, ठीक है। तो ये आपका मोर देन वन स्पीसीज इस पर इन्वॉल्व हुआ, इसलिए स्ट्रेटिफिकेशन बायोलॉजिकल कम्युनिटी का कैरेक्टर है, that is answer first. अब देखो which of the following incorrect statement, कुछ नहीं सर जी, रिलैक्सिन तो आप कई बार पढ़ चुके हो, रिलैक्सिन ओवरी से भी निकलता है, प्लेसेंटा से भी निकलता है, ठीक, ये तो सही हो गया। अब देखिए जो प्रोलैक्टिन है वो निकलता है एंटीरियर पिट्यूटरी से, इसका काम होता है मिल्क फॉर्मेशन और सपोर्ट मेमोरी ग्रोथ, ठीक, तो ये तो गड़बड़ हो गया। हाँ, लेकिन प्लेसेंटा से निकलता है HPL, ठीक है। और इनर आपको मालूम था कि जब आप ब्लास्टोसिस्ट की बात करते हो तो inner cell mass differentiate into embryo, ये बिल्कुल सही है, और रिलैक्सिन हार्मोन से प्लेसेंटा, ये बिल्कुल सही है। Answer second. अब देखिए given below two statement while labour assertion A desert lizard lack the physiological ability that mammals have deal with the high temperature of the, कहते हैं कि मैमल बहुत ही हाई टेम्परेचर सर्वाइव कर जाता है क्योंकि उसके पास फिजियोलॉजिकल एबिलिटी होती है, होम्योस्टेसिस मेंटेन करने की कैपेसिटी होती है। लेकिन डेजर्ट लिजर्ड में जो होता है वो बिहेवियर एडाप्टेशन होता है, ये आपकी बुक में दिया हुआ बिहेवियरल एडाप्टेशन। कैसे होता क्या है कि जहां बहुत ज़्यादा गर्मी होती, जहां धूप बहुत तेज होती है, वहां ये नहीं रहती है, ठीक है, और जहां छाया आता है वहां रहती है, और जहां छाया फिर जहां धूप खत्म होगा फिर छाया में चली जाएगी। तो ये धूप से बचने के लिए अपने बिहेवियर, अपने लोकोमोशन को अपने मूवमेंट में चेंज करती है कि जहां छाया दिखेगा वहां जाके रहती है, डेजर्ट लिजर्ड, ठीक है। तो इसलिए इसका ये बिहेवियर एडाप्टेशन आपकी बुक में लिखा है, ये तो सही दिख रहा है हमें। और they manage to keep their body temperature fairly constant by physiological means, नहीं, ये बिहेवियर होगा भाई, बिहेवियरल। तो आपका ये हमें सही दिख रहा है और ये गलत दिख रहा है, पहला सही है और दूसरा गलत है। अब देखिए how many matching, अभी आपने देखा रिलैक्सिन ओवरी से, एस्ट्रोजन प्लेसेंटा से भी निकलता है, एस्ट्रोजन ग्राफियन फॉलिकल से, लेकिन सेक्रेटरी फेज को हम ल्यूटियल फेज के नाम से जानते हैं। ये तो आपकी बुक में लिखा ही है, ल्यूटियल फेज के नाम से जानते हैं। तो ये तीनों सही है भाई, A B C, that is answer second. अब देखिए which the following statement would be correct for RNAi। अब ये RNAi में जो आई है ये इंटरफेरेंस है, ठीक है, ये इंटरफेरेंस है। It was first device for roots of tobacco plant from, ये तो सही लिखा है लेकिन ये फंगस नहीं था भाई, ये एस्के हेलमिन्थीज या नीमाटोड था, एक एनिमल है। और RNAi takes place in all living नहीं है, यूकैरियोट्स की प्रॉपर्टी है, ठीक, ये भी गड़बड़ है। अब लिखा pest specific genes are insert host by plant Agrobacterium, ये बिल्कुल सही है कि एग्रोबैक्टीरियम ही वेक्टर था जो पेस्ट स्पेसिफिक जीन्स को पौधे में ट्रांसपोर्ट करता था। अब यहाँ पर ये डबल स्टैंडर्ड RNA से नहीं, आपको मालूम है कि ये एक mRNA है, ठीक है, 5-3-, ठीक, जिसकी कोडिंग होकर पॉलीपेप्टाइड बनती है। तो अगर मान लीजिए हमने इसका 3- 5- वाला किसी तरीके से पौधे में डेवलप कर दिया तो ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएंगे, तो ट्रांसलेशन का प्रोसेस रुक जाए। क्यों? क्योंकि आपको मालूम था कि जीन mRNA बनाएगी, mRNA protein बनाएगा, प्रोटीन रिएक्शन करेगा, रिएक्शन से फिनोटाइप आएगा, कैरेक्टर आएगा। तो अगर हमने कॉम्प्लीमेंट्री बना दिया तो mRNA से प्रोटीन बनेगी नहीं, तो जो उस जीन का इफेक्ट था पैथोजन का किसी का भी, वो आएगा ही नहीं। तो इसको क्या RNA बनाते हैं, तो थर्ड आंसर है। अब ये गंगा एक्शन प्लान, अब ये सर जी गंगा एक्शन प्लान है क्या चीज? ऐसे ही आपकी बुक में यमुना एक्शन प्लान लिखा है, ठीक है। ये यमुना एक्शन प्लान का मतलब ये नहीं है कि गंगा नदी किनारे यमुना नदी किनारे हम एक्शन करेंगे। ये एक्शन प्लान ये कहता है कि ministry of environment and forest ने ये बताया कि इन नदियों के आसपास जो भी पॉल्यूटेड नाले या नहर हैं उनको हम प्रॉपरली सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट से ट्रीट करके अनपॉल्यूटेड पानी को रिवर में डालें। तो इसका उद्देश्य ये था कि मोर नंबर ऑफ STP या सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का बिल्डअप करना इन नदियों के आसपास, ताकि अनपॉल्यूटेड ट्रीटेड वाटर इनके अंदर जाए। तो इसे किसने इनिशिएट किया? Ministry of environment and forest, that is third answer, ठीक है। तो गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान ये दोनों ही है भाई, थर्ड आंसर, ठीक है। तो प्यारे बच्चों मेरा सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। टेस्ट सीरीज में पर्सनल के हिस्सा लीजिए और 7 तारीख को आपका पेपर है, हर दिन पेपर हो तो उसको सॉल्व कर लीजिए सोने से पहले, ठीक है। Thank you for watching the video, bye bye.